हाँ तो आज की वीडियो में हम इस वाले स्काइफ्लाइ एफ एकसाई 6 ट्रांस्मीटर को मोटिफाई करने वाले जो बेसिक सा कुछ इस तरह से दिखता है इसे हम थोड़ा नया लुक देने वाले और आप देखेंगे आगे वीडियो में हम किस तरह से देते हमें लेना क्या ह लिए दोनों हमेरे पास अलग अलग कलर सकी है अब इन ही टेप से हम इसे नया लुक देने वाले हमें क्या करना है पहले इसे अच्छे से साप कर लेना है ताकि जो भी हमारे त्रांस्मीटर के उपर धूल जमी यह वह साप हो जाए जिससे हमारा ट्रांस्मीटर पर टेप अच्छी से चिपके एगी याने कि फिले हम इसे क्लीन कर लेते हैं अच्छे से हें यह हमारे ट्रांस्मिटर क्लीन होगे है अब हम इस पर टेप लगाने वाले हैं था कि धो करने वाले जो गरीफ होते हैं जोई सट के पास हें इन पर डैला लेंगे ancora झाल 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 हमने एक साइट से टेप लगा कर ट्रांस्मिटर पर कंप्लीट कर लिया है अब हम दूसरी साइट पर टेप लगा कर कंप्लीट करने वाले हैं ट्रांस्मिटर को जो बाद में इसकी कटिंग करेंगे हम कटर से उसके बाद जो इसका लुक एकदम अलग दिखेगा वीडियो आप पूरा वोच करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि हमने केसे क्या किया है कहां पर कट दिया है और कहां पर टेप लगाई है हमने ट्रांस्मिटर के दोनों ग्रिप्स पर एक नहीं दो नहीं तीन से चार बार कोडिंग किये टेप की ताकि वह अच्छे से वाइट वाइट दिखे बिल्कुल हमारे टेप थोड़ी से ट्रांस्पेरेंट है इस वज़े से हमने दो से तीन बार लगा है अब अच्छे क् में क्या है कि ट्रांस्मिटर के जो यहां पर निशान दिये मां पर ग्रिफ्स के रबर टाइप कुछे तो आप हम कट लगाएंगे दोनों साइट कट लगा कि हम उसे कंप्लीट कर लेंगे कट लगाते जाएं और आप इससे थोड़ा आज से फिनिशिंग भी दे ताकि वह झाल कि अब आप देख सकते हैं ट्रांस्मिटर की लिए रिफिस कितनी बेश्ट लग रही है वाइट कलर गई हमारा उसके बाद अगर आपके पाज दूसरा कुछ equipment हो या फिर रेडियम अगेरा तो उसका भी आप यूज कर सकते हैं और थैंक्यू वीडियो देखने के लिए और लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले इस टाइप की वीडियो आने के लिए थैंक्यू